इवी का पॉपलर शो है बलवीर रिटाइन जिसकी कहानी और किरदार दर्शकों को इतनी जादा पसंद आये थे कि दर्शक इसका एक भी एपिसोड नहीं छोड़ते थे और इस बात का सबसे ज़्यादा श्रह जाता है अभीनिता देव जोशी को जो शो के अंदर दब्बो उर्फ नकापोश का करदार ने भाते हुए नजर आ रहे थे जो आपने इस किर्दार को इतनी बखू भी बढ़ते पर उता रहे थे कि ये अपने इस किर्दार के साथ घर घर में फेमस हो गई थे लेकिन दोस्तों आप इनके बारे में तो सब कुछ जानते हैं पर क्या आप जानते हैं कि आपके ये फेवरिट अभिनिता कितना कमाते हैं कितनी प्रॉपर्टी के मालिक हैं और कैसी लाइफस्टाइल जीते हैं तो इनी सब सवालों के जबाब को जानने के लिए आप हमारे साथ इन वीडियो के आंग तक बने रहिए लेकिन उससे पहले से अभिनेता के लिए आप हमारे वीडियो को लाइक करना न भूले बलवीर रिटर्न शो से फेमस हो चुके अभिनेता देव जोशी का जन्म 28 नमबर 2000 को गुजरात में हुआ था जिसके चलते इन्होंने अपनी सारी पढ़ाई यहीं से ही पूरी की है अगर बात करें कि अभिने करियर के बारे में तो आपको बता दे कि इन्होंने अपने करियर की शुरुवात की और अच्छा प्रदर्शन किया जिनके इसी प्रदर्शन को देख इन्हें आके चलकर कई और सीरियल के आफर मिलें जिन्हें अपनाते हुए इन्हें सीरियलों में काम किया जिसमें चंदर श्वेखर, काशी, देवो के देव, महादेव और महिमा शनी देव की जैसे सीरियल शौमिल है वही आक्री बार ये हाल ही में बलवे रिटर्शो में दब्बू का करदार निभाते हुए नजर आये थे वही आपको बता देगी आपने हर सीरियल में काम करने का पर डे अपिसोड 65,000 रुपे तक चार्ज करते हैं इनके इनी सब अमाउंट को मिला कर इनके पास कोल 15 करोड रुपे की संपत्ती है इनमें इन्होंने मुंबई में अपना एक आली शौन बगला खारीता है जिसके कीमत 1,5 करोड रुपे है जो दिखने में ही वाके एक खूप सूरत है जिसमें हर चीज को घरवालों की जरुरत के हिसाब से सजाया गया है लेकिन अगर बात करें इनके प्रॉपर्टी के लावा इनके लावा इनके लाइफस्टाइल के बारे में तो आपको बता दें कि ये काफी लाइफस्टाइल जीते हैं जोहां ये 25,000 की जीन शिर्ट बैंड पहनते हैं तो वहीं इनके कपड़ों के साथ 30,000 की गूची और पराड़ा जैसे ब्रैंड की शूज भी गहरी करते हैं और साथ ही साथ ये गौगल्स पहनते के भी काफी शौकीन हैं जो तकरीबर 7,000 के होते हैं अब अंत में नज़र डालते हैं इनकी लक्शिय लाइफस्टाइल को और भी मस्त बनाने वाले कार कलेक्शन के बारे में तो आपको बता दे कि इनके पास हुंड़े और टोइटर जैसी कई सारी गाड़ियां मौजूद है जिसकी कीमत 60-45,000,000 रुपे तक है मैं अब बात करें इनकी नीज़े जिन्दकी के बारे में तो आपको बता दे कि फिलहाल या अक्टर अभी जिंगल है और अपने करियर पर फोकस करना चाहते हैं दोस्तों आपको देव जोशी के लाइफ स्टाइल के बारे में जौन कर कैसा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करकर जरूर बताएं और साथ ही छोटे पर्दे से जुड़ी ऐसी मसालेदार खबरों को जाने के लिए आप हमारी चैलेंट को सब्सक्राइब करना ना भूद